आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, देखिए हमें क्वेश्चन दिया हुआ है कि किसी राशि पर पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्षों और चार वर्षों में साधारण ब्याजों में रुपए बयालीस का अंतर है। ठीक है, तो वह राशि बतानी है। देखिए, कोई व्यक्ति एक राशि को तीन वर्ष और चार वर्ष के लिए अलग अलग मान लीजिए देता है साधारण ब्याज से, तो पाँच प्रतिशत वार्षिक दर है उस राशि को देने की, और उनमें अंतर कितना आता है तीन वर्षों और चार वर्षों की ब्याज में बयालीस रुपये। ठीक है, तो मुझे राशि बतानी है कि कितनी राशि होगी। तो मुझे ये बताइए, अगर मैं ये कहूँ कि ये साधारण ब्याज का क्वेश्चन है, तो मुझे साधारण ब्याज तीन वर्ष और चार वर्ष का आसानी से मुझे पता चल सकता है क्या? बिल्कुल। तो देखिए, तीन वर्षों के लिए अगर मैं कहूँ कि साधारण ब्याज कितना हो जाएगा, तीन वर्षों का साधारण ब्याज, ठीक है, तीन वर्षों का साधारण ब्याज, तो ये आप क्या कहेंगे, साधारण ब्याज कितना आ जाएगा, तीन गुणे पाँच प्रतिशत। ठीक है, तो क्योंकि पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से हम दे रहे हैं, तो तीन वर्षों का साधारण ब्याज दर कितना आ जाएगा बताइए, पाँच, तीन गुणे पाँच प्रतिशत यानी कि पंद्रह प्रतिशत। और हर वर्ष मैं ये कहूँ कि साधारण ब्याज क्या होगा, बराबर होगा, क्योंकि साधारण ब्याज में हर वर्ष ब्याज क्या होती है, बराबर होती है। ठीक है, अब चार वर्षों के लिए अगर मैं कहता हूँ तो चार वर्षों के का साधारण ब्याज क्या हो जाएगा बताइए, चार वर्षों का साधारण ब्याज, तो ये कितना आ जाएगा, चार गुणे पाँच प्रतिशत। ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा, बीस प्रतिशत। यानी कि मैं आपसे अब ये कहूँ कि अगर दोनों में अंतर पूछूं, मैं ब्याज का अंतर पूछूं, ब्याज का अंतर तीन वर्ष और चार वर्ष के बीच में, तो आप कहेंगे कि बीस प्रतिशत माइनस पाँच प्रतिशत, यानी कि ये कितना आ गया, पंद्रह, बीस प्रतिशत माइनस पंद्रह प्रतिशत बराबर कितना आ गया, पाँच प्रतिशत, क्योंकि तीन वर्षों में पंद्रह प्रतिशत था। ठीक है, तो अब मैं आपसे कहता हूँ कि प्रश्न के अनुसार मुझे क्या दिया हुआ है कि साधारण ब्याजों में अंतर कितना है, बयालीस रुपये। तो साधारण ब्याज में अंतर कितना आ गया मेरा, पाँच प्रतिशत। ठीक है, तो पाँच प्रतिशत कितना आया है, अंतर आया है। ठीक, तो पाँच प्रतिशत किसका है ये, मूलधन का। ठीक है, मूलधन में ही तो अंतर होगा। ठीक है, बराबर कितना आ जाएगा, बयालीस रुपये। तो मैं आपसे ये कहूँ कि अगर मुझे मूलधन चाहिए है, राशि चाहिए है, तो मुझे आप बता सकते हैं मूलधन या फिर राशि। तो देखिए ये कैसे निकाल लेंगे आप, बस इसको बयालीस गुणे सौ बटे पाँच, ठीक है, तो देखिए क्योंकि ये प्रतिशत में था, ठीक, तो पाँच बटे सौ लिख सकता हूँ, तो ये कितना आ जाएगा, बयालीस गुणे सौ बटे पाँच, तो इसको जब मैं हल करूँगा तो ये कितना आ जाएगा बताइए, आठ सौ चालीस रुपये, यानी कि हमारी मूलधन की राशि कितनी थी, आठ सौ चालीस रुपये। ठीक, इसी को दिया गया था तीन वर्ष और चार वर्षों के लिए अलग अलग, तो हमारे ब्याजों का अंतर कितना आया था, बयालीस रुपये। तो मेरा कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर डी हमारा सही उत्तर है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।